नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में कंटिन्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे number system चैप्टर से, जो digitalsum और divisibilityrule जो हमने पढ़ा उसके ऊपर। तो स्टार्ट करते हैं भाई। पहला क्वेश्चन है, इफ द 11 डिजिट नंबर, ये संख्या है, इज डिविजिबल बाई बहत्तर, ये बहत्तर से डिविजिबल है, and x not is equal to Y है, then the value of root x Y की वैल्यू निकालनी है। तो भाई सबसे पहले मैं 72 पे ध्यान दूंगा कि किससे भाग करना है। 72 का डिविजिबिलिटी रूल हमने तो ऐसा कोई पढ़ा नहीं था, तो इसका डिविजिबिलिटी रूल क्या बनेगा, आठ नहीं बहत्तर। अब आप कहोगे आठ नौ ही क्यों लिया आपने भैया, तो ये ऐसा है, स्टार्टिंग की वीडियो देखो तो आपको पता चलेगा ये को प्राइम नंबर है, इसलिए जो स-, जिसका डिविजिबिलिटी रूल हमने नहीं पढ़ा है तो उन नंबर्स को जो जिसका मान लो जैसे 72 का आ गया, तो आपको उनको ब्रेक करना होता है किसमें, को प्राइम नंबर में। और फिर आप वो जो नंबर आएंगे जैसे 9 और 8, जैसे ये नंबर आए, तो इनका हमें डिविजिबिलिटी रूल पता है, 8 का ही पता है, 9 का ही पता है, तो लगा दो, अप्लाई कर दो भाई। Four Y six eight eight four eight zero five X six, इसको सबसे पहले हम चेक करेंगे किससे, 9 से, या पहले 8 से, 8 से चेक कर लेते हैं। लास्ट की 3 digit should be divisible by, किससे डिविजिबल होनी चाहिए भैया, लास्ट की 3 digit should be divisible by 8, और एक साथ में 9 का। तो पहले क्या करें, पहले हम 9 का ही कर लेते हैं, 9 का कर लेते हैं। तो 9 के में हम digitalsum लगाएंगे, 4 और 6 10, 10 और 8 18, 18 और 8 26, 26 और 4 30, 30 और 8 38, 38 और 6 कितने हो गए, 38 और 6 हो गए भाई 44, 44 और 5 कितना हो गया, 49, 49 प्लस में एक्स प्लस में वाई, वाई भी है ना, प्लस में वाई इज इक्वल टू 0 या 9 के से कटना चाहिए। तो 49 क्या हो जाएगा, 49 को हमें सिंगल डिजिट में लेके आएंगे तो ये, अ, 9 और 4 कितने हो गए, 13, 13 बोले तो 1 प्लस में 3 बोले तो 4, 4 प्लस में वाई प्लस में एक्स, बस मैंने ये इसके हिसाब से रिज-, अ, संख्या लिख दी है 0 या 9। अब हमने y और x की जगह पे क्या रखें, या तो ये 0 बन जाए, ठीक है, या फिर ये 9 से कटने वाली संख्या बन जाए। तो हम यहाँ पे रखेंगे 5, ताकि भी 4 और 5 9, 9 से 9 कट जाएगा। लेकिन इसने ये बोला है कि एक्स वाई इक्वल नहीं होनी चाहिए। चलो जी, इक्वल नहीं होनी चाहिए। हम मान लो एक्स 2 ले लें, वाई, अ, एक्स को 3 ले लें, वाई को 2 ले लें, या वाई को हम 3 ले लें या एक्स को 2 ले लें, इक्वल तो है नहीं। लेकिन हमें क्या है, एक और चीज़ को यहाँ पे सेटिस्फाई करना है कि 8 से x की जगह पे अगर हम ओड नंबर लेंगे तो ओड लेने के बाद क्या ये संख्या कटेगी। अगर हम x 3 लेते हैं तो भैया ये बन गई 5 3 6, क्या ये 8 से कटती है, तो काट के देखो, आठ छह अड़तालीस बच गया कितना भैया, 5, 53 में से 48 जाएंगे तो कितना बचेगा भाई, आठ छह अड़तालीस, 53 में से 48 जाएंगे तो बचेंगे 5, है कितना, कितना बन गया 56, ये 6 है ना, तो 56 बन गया, सात टू आठ छप्पन, भाई आठ सात कितना होता है छप्पन। तो कहने की बात यह है कि x को हम तीन लेते हैं तो ये भी सेटिस्फाई कर रहा है, जो हमारी सेटिस्फाई क्या है, ये आठ से पूरी पूरी संख्या कट रही है। आठ एक्स की जगह पे अगर हम थ्री लेते हैं तो ये संख्या लास्ट की three digit should be divisible by eight, तो मतलब ये संख्या भी पूरी आठ से कट रही है। तो एक्स ले लिया हमने थ्री, वाई ले लिया दो, तो अब इसमें निकालना क्या था भैया, रूट एक्स और वाई की मल्टीप्लाई कर दो, दो तीन छः, रूट सिक्स हमारा आंसर आ जाएगा बी ऑप्शन। मैंने बहुत ज़्यादा टाइम लगाया इसको सोल्व करने में, इतना टाइम आपने नहीं लगाना, बस मैं आपको थोड़ा समझाने के लिए इतना टाइम लगा रहा हूँ, एक एक चीज़ जो बच्चों की तरह है ना वो चीज़ बता के इसलिए टाइम लग रहा है, नहीं तो इस क्वेश्चन को आपको करने में सिर्फ थर्टी सेकेंड ही लगनी थी अगर प्रैक्टिस है तो। उसके बाद है ये question, if ten digit number ये संख्या है is divisible by seventy two, वही आठ और नौ से, सेवेंटी टू के जो को प्राइम नंबर है वो आठ और नौ, then what is the value of ये वैल्यू बतानी है, एक्स वाई की वैल्यू निकालनी है फॉर द लीस्ट वैल्यू, और वाई की कंडीशन बता दी, वाई की सबसे कम वैल्यू लेनी है। तो भैया कर दो start, four five four seven two six X seven nine Y six. सबसे पहले मैं चेक करूंगा आठ से, फिर मैं नौ से चेक करूंगा, नहीं पहले मैं नौ से ही चेक करूंगा ताकि नौ से चेक करने के बाद आपको एक हिंट मिल जाता है कि आप वाई की वैल्यू क्या ले सकते हो या एक्स की वैल्यू क्या लेनी चाहिए। देखो चार और पाँच नौ, digitalsum लगा दिए मैंने नौ के लिए, सात और दो नौ, ओके नौ ये गया, बच गया कितना, सात और छः कितने हो गए तेरह, तेरह और छः कितने हो गए भैया उन्नीस, उन्नीस बोले तो उन्नीस बोले तो वन प्लस में नाइन बोले तो दस, दस बोले तो वन, वन प्लस में एक्स प्लस में वाई। तो यहाँ पे ये हमारा digitalsum आ गया, वन प्लस में एक्स प्लस में वाई, ये होना चाहिए जीरो या नाइन। अब हमें वाई की वैल्यू निकालनी है। देखो वाई की वैल्यू अब हम, हमने digitalsum निकाल लिया, ये should be equal to zero या नाइन के होना चाहिए, लेकिन अभी हमें y की वैल्यू पे ध्यान देना है क्योंकि y की वैल्यू निकालनी जरूरी है, क्योंकि आठ का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है, लास्ट के three digit should be divisible by eight. तो हमें पहले y की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो संख्या है हमारी nine y six by eight. अगर मैं, और इसने कंडीशन बोली है क्वेश्चन में कि y की वैल्यू मिनिमम लेनी है, अगर मैं जीरो रखता हूँ तो क्या ये संख्या कटेगी नौ सौ छः आठ से, काट के देखो आठ एकम आठ बचेगा एक दस, आठ एकम आठ बचेंगे दो, सौ छब्बीस, छब्बीस तो आठ से नहीं कटता। एक रख के देखा तो एक रख के देखोगे तो कितना बच जाएगा आठ एकम आठ, फिर भाई कितने बचे ग्यारह, फिर आठ एकम आठ बचेंगे कितने तीन, छत्तीस भी आठ से नहीं कटता। दो रख के देखो आठ एकम आठ बचेंगे कितने बारह, आठ एकम आठ फिर बचेंगे चार, छियालीस भी नहीं कटता। तीन रख के देखो, तीन रखा तो बन गया नौ सौ तीस, नौ सौ सॉरी छत्तीस, तो ये आठ से कटता, आठ एकम आठ बचेगा कितना एक, आठ एकम आठ फिर से तेरह में से आठ जाएंगे तो बचेगा कितना पाँच, सात आठ छप्पन। हाँ बिल्कुल y की वैल्यू हमारे पास आ गई भाई कितनी, ये आ गई थ्री, जो मिनिमम वैल्यू है जो रखने पर ये लास्ट की थ्री डिजिट्स जो हैं वो डिविजिबल हो रही है आठ से। अच्छा जी, तो y की वैल्यू हम लेंगे तीन।
अब इसको x की वैल्यू क्या लें, तो तीन और एक चार, नौ पूरा करने के लिए तो यहाँ पे x की वैल्यू ले लेंगे हम पाँच, तो x की वैल्यू आ गई, y की वैल्यू आ गई, नौ भी सेटिस्फाई हो गया, नौ का डिविजिबिलिटी रूल भी लगा लिया, आठ का भी लगा लिया, x दोनों पे x और y की वैल्यू वेरीफाई कर रही है। अच्छा जी, अब निकालना क्या है, फाइव एक्स, फाइव एक्स कितना निकला हमारा पाँच, तो फाइव एक्स यहाँ पे इसमें कर दो, यहीं पे कर देता हूँ मैं, पाँच गुना में पाँच पच्चीस, पच्चीस माइनस में y की वैल्यू कितनी निकली, y की वैल्यू निकली भैया हमारी तीन, और तीन और यहाँ पे है तीन तीन नौ, नौ आ जाएगा, तो पच्चीस में से नौ गए कितना बचेगा भैया, पच्चीस में से नौ जाएंगे तो हमारा बचेगा सोलह, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। होप आपको ये समझ में आया होगा। If the ten digit number ये संख्या is divisible by seventy two, seventy two बोले तो आठ और नौ से, इन दोनों का हमें डिविजिबिलिटी रूल पता है। Then what is the value of, ये वैल्यू निकालनी है for the maximum value of x, x की मैक्सिमम वैल्यू लेनी है। हमने पीछे वाले क्वेश्चन में देखा वाई की मिनिमम वैल्यू लेनी थी, यहाँ पे बोल रहा है कि एक्स की मैक्सिमम वैल्यू लेनी जितनी हो सके वो वैल्यू लेके सोल्व करो। तो भैया सबसे पहले हमारा जो स्टेप होता है वही स्टेप हम करेंगे, डिजिटल सम से हम निकाल लेंगे जो संख्या होंगी। और आठ का डिविजिबिलिटी रूल बोले तो क्या बोलेगा, अगर x मैक्सिमम होगा तो सीधी सी बात है y मिनिमम होगा, है ना। तो पहले हम डिजिटल सम ही निकालते हैं, उसके बाद हम फिर आठ का डिविजिबिलिटी रूल लगा के x की वैल्यू निकालेंगे। तो कर दो भैया, नौ से नौ ये गया, छः और तीन नौ ये गया, पाँच और एक छः, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह और आठ हो गए उन्नीस, उन्नीस बोले तो वन प्लस में नाइन बोले तो दस बोले तो वन प्लस में y प्लस में x, ये आ गया हमारा डिजिटल सम से, डिजिटल सम आ गया इस संख्या का। अब यहाँ पे हमें x की वैल्यू पहले निकलेगी, क्योंकि x की वैल्यू रख के ही हमें पता चलेगा कि भैया ये संख्या है ये हमारी आठ से डिविजिबल है नहीं है। तो x की वैल्यू इसने बोला मैक्सिमम लेनी है, तो मैक्सिमम जीरो से नाइन के बीच, मतलब इन्हीं मैक्सिमम मतलब भाई जीरो से नाइन के बीच में डिजिट आएगी, तो नाइन से स्टार्ट करते हैं हम। तो x को अगर हम नाइन रखते हैं तो क्या ये आठ से कट रहा है? तो देखो भैया सात आठ सात छप्पन, छप्पन फिफ्टी नाइन में से छप्पन जाएंगे तो तीन बचेगा, अड़तीस तो नहीं कटता। अगर x की वैल्यू मैं आठ रखता हूँ तो सात आठ छप्पन आठ बचेगा कितना, ये बचेगा अट्ठाईस, अट्ठाईस भी भाई अट्ठाईस भी तो आठ से नहीं कटता है। अगर मैं x की वैल्यू लेता हूँ सेवन, ठीक है, तो सातों आठों छप्पन और बचेगा एक अठारह, अठारह भी तो आठ से नहीं कटता है। x की वैल्यू अगर मैं छः लेता हूँ तो सातों आठ आठों सातों छप्पन और आठ पे फिर जाएगा आठ एकम आठ, बिल्कुल। तो x की वैल्यू हमें पता चल गई, मैक्सिमम जो वैल्यू है वो x की हमें पता चली सिक्स। तो y की अब x की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी सिक्स और एक सेवन, कितने नौ पूरा करने में कितनी कसर बाकी है तीन, तो y ले लेंगे हम तीन। तो हमारे पास x की वैल्यू भी आ गई, y की वैल्यू आ गई, अब पुट करना और कुछ नहीं बचा भाई, सॉरी यहाँ पे दो आएगा तीन नहीं आएगा, छः और एक सात, सात और दो नौ, ठीक है। तो अब पुट कर दो, निकालना क्या है थ्री एक्स ना, एक्स क्या है छः तीन अठारह और भाई माइनस में सेवन वाई, सेवन सात दूनी चौदह, तो आंसर आ जाएगा अठारह में से चौदह गए कितना बचेगा? चार, ये हमारा आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन। उसके बाद है ये question, if the ten digit number ये संख्या है is divisible by seventy two, वही आठ और नौ का डिविजिबिलिटी रूल लगाना है, then what is the value of ये वैल्यू निकालनी है, maximum value of x, x की मैक्सिमम वैल्यू, ये रिपीट क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़ते हैं, ये सेम ही है। उसके बाद है ये question, if ten digit number ये संख्या है is divisible by seventy two, वही आठ और नौ के डिविजिबिलिटी रूल लगाना है इस पर, उससे कट रही है ये, अच्छा जी डिविजिबल है सेवेंटी, आपको पता चल रहा होगा ना मैं कैसे आठ और नौ बोल रहा हूँ, को प्राइम नंबर है दोनों आपस में। अगर इस तरह की संख्या आती है और हमें उसका डिविजिबिलिटी रूल नहीं पता है तो उसको आप ब्रेक कर लो को प्राइम नंबर में, दो को प्राइम नंबर में ब्रेक कर लो और फिर उनका हमें डिविजिबिलिटी रूल पता होता है। ये आपको एक बार जो डिविजिबिलिटी रूल है ये एक बार पढ़ लो आप, देख लो, फिर क्वेश्चन करोगे तो ईजी रहेगा, ऐसे डायरेक्ट समझ में नहीं आता कुछ भी। Then what is the value of ये वैल्यू बतानी है for possible greatest value of y. आ, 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 इसने बोला है for possible value greatest value of y की लेनी, सबसे मैक्सिमम वैल्यू लेनी है वाई की। तो इसका सबसे पहले जो हम करते हैं वही करेंगे, डिजिटल सम निकाल लो। ये संख्या ये हो गई, इसका आठ और नौ से करना है, तो आठ से हम बाद में डिविजिबिलिटी रूल इसका बाद में लगाएंगे, पहले नौ से इसका डिजिटल सम निकालते हैं। नौ ये गया, नौ ये गया, सात और दो नौ ये गया, ओके। उसके बाद कोई है, आ, उसके बाद आ, पाँच ये निकट रहा, आठ और आठ और तीन हो गए ग्यारह, ग्यारह और सात हो गए अठारह, अठारह और पाँच हो गए भैया तेईस, तेईस बोले तो टू प्लस में थ्री बोले तो फाइव, फाइव प्लस में वाई प्लस में एक्स, जीरो और नौ के इक्वल होना चाहिए, ये संख्या आ गई। अब हम क्या करें, अब इसको हमने ग्रेटेस्ट वैल्यू पॉसिबल जो ग्रेटेस्ट वैल्यू है वाई की वो लेनी है, और वो कैसे निकलेगी, लास्ट एट का जो डिविजिबिलिटी रूल है वो भी तो अप्लाई करना है ना, तो सेवन एक्स टू, ठीक है। अब आप यहाँ पे ध्यान दो, क्वेश्चन में बोला ग्रेटेस्ट वैल्यू ऑफ वाई लेनी है, लेकिन यहाँ पे हमारा एक्स आ रहा है, एट का डिविजिबिलिटी रूल अप्लाई कर रहे हैं, लास्ट के थ्री डिजिट, लास्ट के three digit should be divisible by eight, तो एक्स की वैल्यू हम मिनिमम लेंगे तभी वाई की वैल्यू क्या मैक्सिमम आएगी। अब देखो कई केस बनेंगे जिससे आपको पता चलेगा कि हाँ कईयों से आंसर तो आ रहा है, लेकिन आंसर कौन से से हमारा जो ऑप्शन में गिवन है वो आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे वाई की वैल्यू अगर भाई मैं लूँ, नहीं एक्स की वैल्यू मिनिमम लेनी है ना, तो एक्स अगर मैं जीरो लूँ तो ये कटेगा आठ से, अठू अठू चौंसठ बचेगा छः, बासठ बासठ नहीं कटेगा, एक लूँ तो, तो भैया चौंसठ पे जाएगा तो बचेगा कितना, सात बचेगा, आठ नहीं बहत्तर, बिल्कुल। एक्स की वैल्यू अगर मैं वन लेता हूँ ना तो भी ये सेवन वन टू ये संख्या हमारी कट जाएगी आठ से, क्योंकि कट रही है भैया आपके सामने। देखो एक्स की वैल्यू अगर वन लेता हूँ तो ये बन गया सेवेंटी वन, सेवेंटी वन आठ पे कितना जाएगा, आठ आठ चौंसठ बचेगा कितना, सेवेंटी वन में से आठ जाएगा, अड़सठ जाएगा तो चौंसठ जाएगा तो, तो बचेगा भाई सात, सात बचेगा तो सात, ये बहत्तर बन गया, बहत्तर बोले तो आठ नहीं बहत्तर। अच्छा जी, और एक्स की वैल्यू एक और हम थोड़ा सा आगे कदम रख के और देख लेते हैं कौन सी और है।
अगर मैं x की जगह पे तीन रखता हूँ, दो रखता हूँ तो आठ नहीं बहत्तर, फिर दो बच जाएगा और नहीं कटेगा। तीन रखता हूँ तो बारह भी फिर आठ नहीं में बहत्तर बचेगा एक, बारह नहीं कटेगा। चार रखता हूँ तो आठ नहीं बहत्तर, दो बचेगा, बाईस भी नहीं कटेगा। पाँच रखता हूँ तो आठ नहीं बहत्तर बचेगा तीन, आठ के आठ आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौक बत्तीस। बिल्कुल एक्स की वैल्यू अगर मैं पाँच रखता हूँ तो यहाँ पे ये आठ नहीं बहत्तर बचेगा तीन और फिर वो बत्तीस कट जाएगा आठ से। एक एक्स की वैल्यू आ गई पाँच। मैं बस ये दो ही देखूंगा, उसके बाद मैं फटाफट क्वेश्चन में बैठा हूँ ना पेपर में बैठा हूँ, तो भाई मैं फटाफट वाई की वैल्यू निकालने की कोशिश करूँगा। तो अगर मैं एक्स वन रखता हूँ तो वाई मुझको रखना पड़ेगा कितना, पाँच और एक छः, छः और तीन, ये तीन रखना पड़ेगा। अगर एक्स मैं पाँच रखता हूँ तो वाई मुझे कितना रखना पड़ेगा, ये पाँच और पाँच दस हो गया तो अठारह कर लेंगे, अठारह कर लेंगे तो इसमें यहाँ पे सिंगल डिजिट क्या आएगा, आठ। ये दो पॉसिबल केस बने भाई। अब इसमें से आंसर हमारा कौन से से निकल रहा है देख लो, थ्री एक्स। अगर एक्स मैं वन पुट करता हूँ, एक बार ऊपर वाला लेते हैं, तो थ्री प्लस में वाई हो गया थ्री, तो ये तो हो गया सिक्स, ठीक है। सिक्स तो इसमें कहीं ऑप्शन में है नहीं आंसर हमारा, तो इसको भी कैंसिल करो। उसके बाद एक्स अगर मैं पाँच लेता हूँ तो पाँच तीन पंद्रह प्लस में वाई हो गया आठ, पंद्रह और आठ कितने हो गए भैया, पंद्रह और आठ हो गए तेईस, तेईस ऑप्शन में है कहीं, ए ऑप्शन हमारा ठीक हो जाएगा। होप आपको ये समझ में आया होगा। उसके बाद है ये next question, which of the following number is divisible by ग्यारह। ग्यारह से चेक करना है, ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल मैंने आपको बताया है, आप आराम से चेक कर सकते हो, तो ईजी है। ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है, इवन प्लेसेस और ऑड प्लेसेस का सम, उनका ले लो डिफरेंस, है ना, सॉरी ये इस पे जाएगा, ये इस पे जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया पाँच और एक छः, छः और तीन, छः और तीन हो गया नौ, नौ और एक दस, दस माइनस में दो और चार छः, छः और चार दस, ये तो जीरो आ गया। ए ऑप्शन ही सेटिस्फाई है, क्योंकि भैया ये संख्या हमें क्या है, डिफरेंस या तो जीरो है या ग्यारह का मल्टीपल है, ये जीरो आ गया, जीरो आ गया मतलब ये ए ऑप्शन ही हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। होप आपको ये समझ में आया होगा और बाकी चेक करने की जरूरत ही नहीं है। उसके बाद ये question, find the value of K, K की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे इन द नंबर, ये नंबर है, so that the number is divisible by ग्यारह से डिविजिबल हो, तो nine three one four K eight zero two five लगा दो, जो ये रूल ऊपर लगाया वही लगा दो भाई। ये संख्या, ये संख्या, ये के है ना कि वन है, ये संख्या के बाद ये और फिर ये और ये और ये और ये, ठीक है, इनका डिफरेंस ले लो। तो ये हो गया चार और तीन सात, सात और आठ हो गया भैया पंद्रह, पंद्रह और दो हो गए सत्रह, सत्रह माइनस में ये हो जाएगा नौ और एक दस, दस प्लस में के, दस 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 और पाँच पंद्रह, पंद्रह प्लस में के। अब ये या तो जीरो या ग्यारह का मल्टीपल, तो हम यहाँ पे के की जगह पे क्या रखें, के की जगह पे आप दो रख दो, दो रखोगे तो सत्रह हो जाएगा, सत्रह माइनस में सत्रह जीरो आ जाएगा। तो दो ऑप्शन में है, बिल्कुल है, ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद है ये question, if nine digit number ये संख्या है इज कंप्लीटली डिविजिबल बाई ग्यारह से डिविजिबल है, then the what is the value of ये पी स्क्वायर प्लस में फिफ्टीन, तो फटाफट लगा दो रूल, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। जो डिविजिबिलिटी रूल है ना वो अप्लाई कर दो। ये संख्या, ये संख्या, इस संख्या का प्लस कर दो, इस संख्या का, इस संख्या का, इस संख्या का प्लस, इनका डिफरेंस ले लो। तो पहले तो हो जाएगा, ये कर लेते हैं, देखो पाँच और आठ कितने हो गए, पाँच और आठ हो गए भैया तेरह, तेरह और छः उन्नीस, उन्नीस, उन्नीस माइनस में नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और सात अठारह, अठारह प्लस में पी, अठारह प्लस में पाँच कितना हो जाएगा, अठारह प्लस में पाँच हो गया तेईस, तेईस प्लस में पी। आई अब क्या करें, अब करना कुछ नहीं रे बाबा, फटाफट इसको सोल्व कर दो। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, तेईस प्लस में पी माइनस में उन्नीस is equal to zero, ग्यारह का डिविजिबल हो, ठीक है। तो अब क्या पुट करें यहाँ पे, पी की जगह पे हम क्या पुट करें कि या तो जीरो आए या फिर यहाँ पे ग्यारह का मल्टीपल आए कुछ। तो अगर मैं पी तेईस में से उन्नीस घटाओ एक बार, तेईस में से उन्नीस घटाएंगे तो बचेंगे कितने, चार। चार में क्या जोड़े कि ग्यारह बन जाए, तो चार में आप जोड़ो भैया सात, चार में आप जोड़ो सात, सात और चार ग्यारह होते हैं, तो यहाँ पे भी आपको सात जोड़ना पड़ेगा, तो कितना हो गया, ये हो गया तेईस और सात तीस, तीस माइनस में उन्नीस ग्यारह आ जाएगा, ग्यारह तो ग्यारह से कट जाएगा। तो पी की वैल्यू आ गई सात, पुट करके देखो आंसर आ रहा है सात सातु उनचास, पी स्क्वायर है ना, तो पी की वैल्यू सात आई है तो सात का कर दो स्क्वायर, उनचास प्लस में फिफ्टीन कितना हो जाएगा भैया, ये हो गया चौदह और एक पंद्रह चौंसठ। भाई गड़बड़ ये हुई है कि यहाँ पे ये फिफ्टीन नहीं है, सिर्फ ओनली फाइव है, और जब फोर्टी नाइन में आप फाइव प्लस करोगे तो बनेगा फिफ्टी फोर, ठीक है, ये कितना बनेगा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर हमारा आंसर। एक तरीका तो ये था इसको सोल्व करने का, दूसरा आप ऑप्शन से भी कर सकते हो। ऑप्शन से कैसे करोगे, जैसे फोर्टी एट है, फोर्टी एट में से आप ये पाँच माइनस कर दोगे तो जो माइनस, ये माइनस करना पड़ेगा, ये वैसे तो ये संख्या प्लस की दे रखी है, लेकिन हमें माइनस करके पता चलेगा क्या ये संख्या परफेक्ट स्क्वायर बन रही है, क्योंकि जब आप माइनस करोगे तभी तो पता चलेगा ना, क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर में ही तो प्लस होगी संख्या आई होगी ये इन ऑप्शन में से, तो माइनस कर उल्टा कर दो, तो माइनस फोर्टी एट में से हम माइनस करेंगे, क्या वो संख्या जो आती है वो परफेक्ट स्क्वायर है, तो अड़तालीस में से पाँच जाएंगे तो कितना बचेगा भैया, ये बचेगा फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री तो भाई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। फोर्टी फाइव में से पाँच जाएंगे तो चालीस, चालीस भी परफेक्ट, चालीस भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। फिफ्टी फोर में से पाँच जाएंगे तो कितना बचेगा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन तो परफेक्ट स्क्वायर है, सी ऑप्शन हमारा ठीक हो जाएगा। ऐसे ऑप्शन से भी आप कर सकते थे। उसके बाद ये क्वेश्चन, ये संख्या है, ये ग्यारह से डिविजिबल है, देन वैल्यू ऑफ ए निकालनी है, तो निकाल दो भैया वैल्यू ऑफ ए, क्या बचा है वैल्यू ऑफ ए में, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और छः हो गए भैया इक्कीस, इक्कीस माइनस में थ्री प्लस में टू ए, ये जीरो या ग्यारह के इक्वल होना चाहिए। अब पुट करके देख लो फटाफट, यहाँ पे हम क्या पुट करें, कि या तो ये जीरो हो जाए या फिर ग्यारह का मल्टीपल हो। तो नौ ही पुट, नौ दूनी अठारह, अठारह और तीन हो गए इक्कीस। नौ ही पुट कर लो यार, नौ सी ऑप्शन हमारा ठीक हो जाएगा। सही कर दिया ना मैंने, हाँ सही कर दिया, ये आंसर ठीक हो जाएगा क्योंकि मैंने इक्कीस ही बना लिया ना, इस संख्या को मैंने इक्कीस बना लिया, इक्कीस में से इक्कीस जाएंगे तो जीरो बच जाएगा, जीरो बच जाएगा मतलब, मतलब एक ही जगह पे अगर हम नौ रखेंगे तो ये संख्या हमारी ग्यारह से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगी। उसके बाद है ये question, find the smallest value of A so that ये संख्या है A is more than B is divisible by ग्यारह, ये संख्या है, ठीक है। और ए की वैल्यू यहाँ पे हमने क्या लेनी है, स्मॉलेस्ट लेनी है, लेकिन ए की जो संख्या होगी वो बी से बड़ी हो तो और ग्यारह से डिविजिबल हो, तो लगा दो रूल और क्या है फटाफट, ये ये ठीक है, उसके बाद ये और ये, ये बन गया, ये ए है ना, ये बन गया भाई कितना, आठ और चार बारह, बारह प्लस में ए माइनस में छः प्लस में बी, ये जीरो या ग्यारह से कटने वाली संख्या आनी चाहिए। तो इसने कंडीशन ये दे दी है कि ए एक तो स्मॉलेस्ट हो, दूसरा बी से बड़ा हो। तो ए को अगर मैं क्या रखूं, ए को अगर मैं क्या रखूं, ए को अगर मैं पाँच रखूं, तीन रखूं, अगर मैं पंद्रह रखता हूं यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे एक रखता हूँ तेरह, तो इसको तेरह बनाने के लिए मैं क्या करूँ ताकि ये जीरो हो जाए, सात, सात अगर मैं यहाँ पे रखूँ, यहाँ पे मैं रखूँ तीन, तो लेकिन इसने बोला है A is more than B, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। अगर मैं ए को पाँच रखूँ तो ये हो जाएगा बारह और सात, बारह और पाँच सत्रह, ठीक है। ये मैंने इसको बना लिया सत्रह, और सत्रह में से क्या संख्या घटे कि भाई जो है संख्या ग्यारह आ जाए या जीरो आ जाए, लेकिन ग्यारह ही आएगा, जीरो तो ऐसा कुछ रख नहीं सकते बी की जगह पे। तो इस सत्रह में से हमें क्या घटाएं कि ग्यारह आ जाए, तो भैया छः ही घटाएं, तो मतलब बी की वैल्यू हम जीरो ले सकते हैं। बी अगर जीरो लूँगा तो छः, और यहाँ पे मैंने ए ले लिया पाँच, तो सत्रह में से छः जाएंगे तो ग्यारह बचेगा, तो बी की वैल्यू आ गई जीरो, ए की वैल्यू आ गई पाँच। पूछा क्या है, पूछा तो यही था, इसने पूछा क्या है, find the smallest value of A, A की वैल्यू पूछी थी तो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। Thank you so much guys. Video आपको अच्छी लगी तो लाइक करा करो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लिया करो।